नमस्कार मैं राखी गुजर और आप देख रहे हैं न्यूस 31 उत्राखन मुझफर नगर से एक अतरंगी शादी काफी ज्यादा चर्चाओं में है दरसल बीटेक पास लड़की ने अपनी बरात आने से पहले घुर्चडी के रस्म निभाकर नई परंपरा की शुरुवात की तो राचलते लोगों के कदम भी ठहर गए तो वहीं कॉलोनी वाले गदगद नजर आए और सस्राल के लोगों ने भी शाबाशी थी बता दे मुझफर नगर के दिहाती परिवेश में पली बढ़ी इकलोती बीटिया के पिता भी सीना चोड़ा कर बोले मारी छोरी क्या छोरों से कम है मुझफर नगर के खतौले निवासी किसान विनय चोधरी की इकलोती बेटी सिमरंद चोधरी ने आईटी से बीटेक किया है वो दुबई की एक कमपनी में नौकरी करती हैं उनका रिष्टा काशिपूर निवासी दुश्यंत से तैह हुआ दुश्यंत नागपूर में रिलाइंस कमपनी में एरिया मैनेजर हैं बता दें दुश्यंत के जीजा दिव्यसिरोही ने जीवनसाथी.com पर अपने साले की शादी के लिए इष्टिहार दिया था जुसके जरिये ही ये रिष्टा पक्का हुआ सिम्रन चौधरी शादी के कुछ दिन पहले ही दुबै से लोटी थी वही परिवार में कोई बेटा ना होने के कारण विनय के परिजन बेटी के जरिये ही विवा के सारे अर्मान पूरा करना चाहते थे इस दोरान परिवार के लोगों ने सिम्रन के सामने उसकी घुर्चड़ी कराने का प्रस्ताव रखा तो सिम्रन ने भी हां कर दी पूरी कालोनी के साथ परिवार ने करीब एक घंटे तक सडक पर बिटिया की घुर्चड़ी का जश्न मनाया बता दें सिम्रन एक किसान परिवार से तालूख रखती है उनके पिता विने उर्फ पिंटू चौधरी ने बताया कि बेटी की घुर्चड़ी कराने का मकसद समाज के बीच ये संदेश देना है कि जिन घरों में बेटा नहीं है वो हमेशा बेटी को ही बेटा मान कर परवरिश करें